Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel The Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल The Unlimited Struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। मैं Santosh Kumar Sankhyan एक बार फिर प्रस्तुत हूं आप सबके सामने Sunday Special का एपिसोड लेकर के। आज का जो एपिसोड है, मैंने आपको पहले भी कुछ एक वीडियोस में बताया, जब हम पीपल डेवलपमेंट एंड Environment की सीरीज कर रहे थे उसमें ही मैंने कुछ एक वीडियोस में आपको बताया कि हम Sunday Special का एक स्पेशल एपिसोड लेके आएंगे Environment Impact Assessment के ऊपर। आज वो दिन आ गया है, एपिसोड हम कर रहे हैं Environment Impact Assessment के ऊपर और आज के इस एपिसोड को मेरे साथ होस्ट करेंगे मेरे बहुत ही खास दोस्त Puneet Sankhyan. हालांकि ये आइडिया जो था Puneet Sankhyan जी का था और बहुत जरूरत है इस एपिसोड की मैं कहना चाहूंगा और Environment Impact Assessment की, इसको करने की और सबको इसके बारे में अवेयर करने की। जैसा कि आपको मालूम होगा कि अभी जो है एक नया अमेंडमेंट हुआ है जो एग्जिस्टिंग Environmental Impact Assessment जो रेगुलेशन था उसके अंदर। इसमें Supreme Court ने बोला है कि जो Ministry of Environment Forestry and Climate Change वालों ने जो ये ड्राफ्ट लेके आए हैं नया Environmental Impact Assessment, उसमें जो है कुछ एक चेंजेस किए गए हैं और वो चेंजेस कुछ हद तक तो अच्छे हैं लेकिन काफी चेंजेस उसमें ऐसे हैं जो कि हमारे Environment को और हम कह सकते हैं कि ग्लोबली या कंट्री वाइड बहुत ज्यादा इंपैक्ट करेंगे वो चेंजेस जो नॉर्म्स में हुए हैं। तो उसमें से कुछ एक नॉर्म्स आज हम जिक्र करेंगे जो कि क्रिटिकली हम उनको एग्जामिन करने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि उनका एक प्रोबेबल सॉल्यूशन जो है हम गवर्नमेंट को दे पाएं। जैसा कि Supreme Court ने भी ये बोला है कि 60 डेज का हमारे पास टाइम है जिसके लिए हम अपना जो है व्यू पॉइंट दे सकते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव इस ड्राफ्ट के रिगार्डिंग। तो आप सब लोगों ने वीडियो को लास्ट तक देखना है और वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है और शेयर करना है सबके साथ और सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को The Unlimited Struggler को। और बहुत बहुत जरूरी है कि आप इस Environmental Impact Assessment को समझें, ये है क्या, इससे किस तरह से इंपैक्ट पड़ेगा हमारे Environment के ऊपर। और प्लीज जो इसमें मेल आईडी हम आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे और स्क्रीन पे भी बताएंगे, उस मेल आईडी पे आपने Supreme Court के लिए जो रिस्पॉन्सेज उन्होंने मांगे हैं वो जरूर अपना राय जो है वो रखनी है। तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं इस जो Environmental Impact Assessment है उसमें क्या क्या चेंजेस लेकर के आए हैं खास जो इस नया ड्राफ्ट है उसमें। सबसे पहले मैं बात करूंगा एक बहुत ही खास चेंज जो लाया गया है कि जो बी टू कैटेगरी के प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें जो है अब अप्रेजल असेसमेंट नहीं किया जाएगा अप्रेजल असेसमेंट कमेटी के द्वारा। थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा कि ये बी टू प्रोजेक्ट्स क्या होते हैं। देखिए बी टू कैटेगरी में वो प्रोजेक्ट आते हैं जैसे हमारा थर्मल पावर प्लांट्स हैं, मिनरल वेरिफिकेशन वाले प्रोजेक्ट्स हैं, मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज हैं या सीमेंट प्लांट्स हैं एटसेट्रा, ये प्रोजेक्ट जो है वो बी टू कैटेगरी में आते हैं। अब ये environmental impact assessment appraisal committee क्या होती है? ये कमेटी एक ऐसी कमेटी होती है जो एक अथॉरिटी है जिसका काम है इन सारे प्रोजेक्ट जो कि कहीं ना कहीं हमारे एनवायरमेंट से डील करते हैं, रिलेटेड है, उनको असेस करना, उनको अप्रेजल करना कि वो किस तरह से इंपैक्ट करेंगे, पॉजिटिव या नेगेटिव इंपैक्ट करेंगे, उनका पॉजिटिव इंपैक्ट ज्यादा होगा, नेगेटिव इंपैक्ट ज्यादा होगा, उनको उस अप्रेजल के हिसाब से, उस जो कमेटी की जजमेंट आएगी उसके हिसाब से फिर उनको लाइसेंस इशू किया जाएगा फर्दर उस प्रोजेक्ट को एस्टेब्लिश करने के लिए और चलाने के लिए। तो अब क्या बोला गया है कि जो बी टू कैटेगरी के प्रोजेक्ट हैं उनमें कोई भी असेसमेंट ऐसी नहीं होगी, वो एक्चुअली वो प्रोजेक्ट अप्रेजल जो रहेंगे अप्रेजल कमेटी के सामने वो पुट ही नहीं होंगे प्रोजेक्ट। तो एक बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम है। अगर अप्रेजल कमेटी की यहां हम एक स्वतंत्रता जो है, जो ऑटोनॉमी है अप्रेजल कमेटी की, उसको खत्म करने जा रहे हैं इस ड्राफ्ट के जरिए। मतलब कोई भी अब जो है बिना आ, किसी प्रायर अप्रूवल के कोई भी लाइसेंसिंग ले सकता है, अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट कर सकता है और जिसमें कोई भी इंटरफेयर नहीं होगा अप्रेजल कमेटी का। तो मतलब ये बहुत ही एक मतलब हम बोल सकते हैं नेगेटिव पॉइंट है इस ड्राफ्ट का कि अगर अप्रेजल नहीं होगा किसी प्रोजेक्ट का नेगेटिव या पॉजिटिव तो हम उसको स्टार्ट कर कैसे सकते हैं, और अगर नेगेटिव उसके इंपैक्ट हुए प्रोजेक्ट के तो उससे बहुत ही ज्यादा एनवायरमेंट को नुकसान होगा। दूसरा इसमें क्या बोला गया है ड्राफ्ट में कि ऐसे जो प्रोजेक्ट हैं जिनका कंसर्न नेशनल डिफेंस से है, नेशनल सिक्योरिटी से है, और जो प्रोजेक्ट स्ट्रेटेजिक कंसीडरेशन के प्रोजेक्ट्स हैं उन प्रोजेक्ट्स की जो कंसीडरेशन होगी वो सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही करेगी। मतलब उसमें कोई भी जो एनवायरमेंटल अथॉरिटी है, जो एमिनेंट पर्सनैलिटी है एनवायरमेंट से रिलेटेड, जो कमेटी में होते हैं वो उसमें नहीं होंगे। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास सिर्फ और सिर्फ अधिकार होगा कि वो प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करे, रिजेक्ट करे, प्रोसेसिंग में लाए, एस्टेब्लिश करे या ना करे। तो इससे मैं ये कहना चाहूंगा कि सरकारें तो आती जाती रहती हैं, बदलती रहती हैं, कौन सी सरकार किस प्रोजेक्ट को मान्यता दे दे, जो प्रोजेक्ट होने लायक ना हो उसको भी मान्यता दे सकती है, जिसके नेगेटिव इंपैक्ट हो वो भी प्रोजेक्ट चालू किया जा सकता है। तो सरकार कहीं ना कहीं अपने लाभ के लिए भी हो सकता है प्रोजेक्ट्स को चालू कर दें। और तीसरी बड़ी बात इसमें यह कही गई है कि जो भी project national integrity, national defence, national security और स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशन के होंगे उनका किसी भी पब्लिक डोमेन में जो है वो इंफॉर्मेशन नहीं डाली जाएगी। मतलब उसकी वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन नहीं होगी, प्रोजेक्ट कब स्टार्ट किया गया, कितना पैसा लगा, कौन कौन से लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, किन्होंने प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश में काम किया है, किसने क्या अथॉरिटी किसके पास है, कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं होगा। मतलब यहां पे जो लोगों की ट्रांसपेरेंसी है वो खत्म की जा रही है। मतलब हम कुछ भी नहीं पता लगा सकते प्रोजेक्ट के बारे में, कोई पता नहीं हमें कि क्या होगा, किसने चालू किया, क्यों चालू किया, कैसे इसके इंपैक्ट हो गए, फाइनेंशियल कंसिडरेशन इसका क्या है, वो सारी चीजें खत्म कर दी गई हैं। और तीसरा इसमें सबसे बड़ी बात यह कही गई है कि जब भी इस तरह के प्रोजेक्ट लगते हैं तो क्या होता है कि हम एक पब्लिक कंसल्टेशन उसमें करते हैं। अब ये पब्लिक कंसल्टेशन क्या है, इसमें जो लोकल अथॉरिटी होती है एनवायरनमेंट से रिलेटेड टॉपिक्स के साथ डील करती हैं, प्रोजेक्ट्स के साथ डील करती है, वो लोकल अथॉरिटी क्या करती है, जो वहां की जनरल पब्लिक है, जो वहां के स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ कंसल्टेशन करती है और उनको एक पब्लिक हियरिंग का टाइम देती है। अब वो टाइम पहले 30 दिन का होता था कि अगर लोकल पब्लिक को कोई इशू है उस प्रोजेक्ट से, उनको कोई उसमें खामियां नजर आती हैं, तो वो उसको अपनी खामियों को अथॉरिटी को बयां कर सकते हैं और बता सकते हैं कि क्या नुकसान हो रहा है उससे, और जिससे कि फिर दोबारा से उस प्रपोजल को एक बार कंसीडरेशन में लिया जाएगा, उन नेगेटिव पॉइंट्स को दूर करने की कोशिश की जाएगी। अगर वो प्रोजेक्ट डुएबल नहीं होगा तो उसको नहीं किया जाएगा। तो इसमें यह चीज खत्म कर दी गई है, या मैं कहना चाहूंगा कि मतलब कम कर दिया गया है टाइम पीरियड, जिसमें 20 दिन का ही पब्लिक हियरिंग के लिए टाइम पीरियड रखा है। और एक बात और इसमें कही गई है कि अगर पब्लिक हियरिंग कंडक्ट करवाना या पब्लिक कंसल्टेशन कंडक्ट करवाना पॉसिबल ना हो उस एरिया में, तो फिर जो लोकल अथॉरिटी होगी वो अपने लेवल पे एक रिपोर्ट तैयार करेगी, एनवायरमेंटल असेसमेंट रिपोर्ट, और उस रिपोर्ट में नेसेसरी इंफॉर्मेशन इंक्लूड करेगी, कुछ एक डॉक्यूमेंटेशन करेगी और उसके हिसाब से जो है उसको प्रेजेंट कर देगी और एक्सेप्शन या रिजेक्शन उस प्रपोजल को उस रिपोर्ट के हिसाब से होगा। तो मतलब कई बार पब्लिक अथॉरिटी लोकल अथॉरिटी भी यहाँ पे थोड़ा सा ढील कर सकती है इन फ्यूचर, कि हो सकता है अगर उनको कुछ मतलब इनडायरेक्टली बोला जाए, प्रपोज किया जाए, तो उससे वो पब्लिक हियरिंग ही ना कंडक्ट करवाए और बोल दे कि पब्लिक हियरिंग कंडक्ट करवाना मुश्किल था। तो इस तरह से भी लोगों की जो इसमें एक मैं कहना चाहूंगा कि लोगों का जो इसमें अधिकार एक बनता है अपने एनवायरमेंट के लिए और अपने क्षेत्र के लिए, वो खत्म किया जा रहा है। बाकी इसके अलावा बहुत सारे और मुद्दे हैं जिन पे पुनीत जी भी आपके साथ डिस्कस करेंगे।
बी टू कैटेगरी में पहले तीन फेसेस होते थे कि सबसे पहले ईएमपी रिपोर्ट की प्रेपरेशन की जाती थी, उसके बाद उसको अप्रेजल कमेटी के द्वारा अप्रेजल मिलता था, फिर उसके बाद होता था कि वो रिजेक्ट है या फिर एक्सेप्ट है। बट अब इस स्टेप को शॉर्ट कर दिया गया है, सिर्फ एक दो स्टेप कर दिए गए हैं। सबसे पहला है कि ईएमपी रिपोर्ट बनाई जाएगी, इन्वायरमेंट मैनेजमेंट प्लानिंग की रिपोर्ट। उसके बाद सिर्फ आपके डॉक्यूमेंट जो हैं वो वेरीफाई होंगे और अटेस्टेड होंगे कि यहाँ सही डॉक्यूमेंट्स हैं या गलत है अकॉर्डिंग टू योर फाइल. फिर उसके बाद आपको विद इन सेवन डेज आपको रिजल्ट मिल जाएगा कि ये फाइल आपकी अप्रेजल होने लायक है या नहीं। अब सिर्फ इतना ही प्रोसेस रह गया इसमें। इस ड्राफ्ट में एक और चीज़ है जिसमें कि आपको ऑनलाइन सबमिट करनी होती है एप्लीकेशन, और इसमें आपके कौन कौन से प्रोजेक्ट्स आते हैं, जैसे कि कोई प्रोजेक्ट है उसको एक्सपैंड करना है या फिर मॉडिफिकेशन करनी है, तो उसमें आपको अप्रेजल कमेटी की कोई ज़रूरत नहीं होगी। इसमें और भी आते हैं प्रोजेक्ट्स जैसे कि बॉर्डर हाईवेज या फिर कंस्ट्रक्शन साइट्स या तो इंडस्ट्रियल एरियाज जहाँ से पहले से इंडस्ट्री सेटअप्स हैं, तो इसमें जो कमेटी अप्रेजल है उसमें कोई रोल नहीं रहेगा। सीधा आपको जस्ट करना है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी है, उसके विद इन सेवन वर्किंग डेज में आपको रिजल्ट पता लग जाएगा कि इसको आपका सिलेक्शन हुआ है या रिजेक्शन।
अब बात करते हैं इनकी वैलिडिटी के ऊपर कि इन प्रोजेक्ट्स को वैलिडिटी कितने साल तक मिलेगी अगर उन्होंने इन्वायरमेंटल क्लियरेंस नहीं लिया है तो। जैसे कि अगर कोई प्रोजेक्ट है माइनिंग से रिलेटेड, उसकी या तो 50 साल तक कोई भी प्रोजेक्ट है माइनिंग से रिलेटेड वो 50 साल तक ऐसे ही चलता रहेगा विदाउट इन्वायरमेंटल क्लियरेंस। और अगर उसने उसकी वैलिडिटी है फॉर एग्जांपल 35 इयर्स तक उस प्रोजेक्ट की वैलिडिटी है तब भी, बट मैक्सिमम जो होगा वो 50 इयर्स तक रहेगा। उसके बाद आता है जो प्रोजेक्ट्स हैं रिवर से रिलेटेड, जैसे कि रिवर्स के ऊपर प्रोजेक्ट्स डैम्स वगैरह बनते हैं तो उनकी वैलिडिटी है 15 साल तक। अब 15 साल तक कोई भी इन्वायरमेंटल क्लियरेंस ना ले, कितना नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है एक इन्वायरमेंट के ऊपर। और जो लास्ट है अदर प्रोजेक्ट्स, जिसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स आते हैं, उनकी वैलिडिटी है 10 इयर्स तक। अब जितने भी ये सारी वैलिडिटी अगर हम देखें तो बहुत ही ज़्यादा टाइम दिया गया है इन प्रोजेक्ट्स को कि बाद में आप इन्वायरमेंट क्लियरेंस लेते रहो, पहले आप इंडस्ट्री सेटअप कर लो। तो इससे बहुत ही नेगेटिव एक इंपैक्ट पड़ सकता है हमारी इन्वायरमेंट के ऊपर एज वेल एज हमारी लाइफ के ऊपर।
तो ये था Sunday Special का एपिसोड, हमने डिस्कस किया एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट के ऊपर। और अब मिलेंगे आपसे अगले संडे को कोई और स्पेशल एपिसोड लेकर के, जिसमें किसी और टॉपिक के ऊपर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks a lot.